तो hey guys welcome back to our channel stockexploder. I hope आप सब लोग बिल्कुल बढ़िया होंगे। और आज अपन एक स्पेशल टॉपिक पे बात तो करने वाले हैं क्योंकि मार्केट ऑलरेडी काफ़ी अच्छा करेक्शन दिखाने लगा है और अगर कोई बड़ा करेक्शन आ गया दो तीन महीने का तो भैया क्या होगा, अपन कुछ चीज़ें समझेंगे जो अपन इंडिविजुअल लेवल पे कर सकते हैं ताकि अपन थोड़ा सा अपनी ट्रेड को भी मैनेज करें। और एक ऐसा सेक्टर जो जब भी मार्केट बड़ा क्रैश या करेक्शन करता है हमेशा जनरली एक आउट परफॉर्मेंस देता है और उसी से रिलेटेड एक सेक्टर, एक स्टॉक भी है जो मैं आपको दूंगा जिस पे अपन एनालिसिस करेंगे बहुत अच्छे से और सारी चीज़ें समझेंगे कि भाई क्या हो रहा है और क्या हो सकता है। तो गाइस, अभी तक अपन ने जो कल तक डिस्कस किया था कि भाई मार्केट में कुछ ग्लोबल सिनेरियोज गड़बड़ हो रहे हैं और कुछ दिक्कत हो सकती है मार्केट को, तो हमारे लिए जो पहला सपोर्ट था चौबीस दो सौ के आसपास का, हमने बोला था इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और मार्केट ये नहीं तोड़ना चाहिए, अगर ये तोड़ेगा तो दिक्कत होगी। मार्केट ने लगातार दो दिन इसको ब्रेक किया और यहाँ से हमें बढ़िया सेल देखने मिल रहा है इस लेवल से। तो कहीं ना कहीं जो एक फियर था लोगों में कि कहीं मार्केट टॉप कहाँ से करेगा, अब वो होता हुआ लग रहा है कि शायद पच्चीस हज़ार का वो राउंड लेवल था जो मार्केट ने हिट कर दिया है। और अगर यहाँ से करेक्शन होता है तो अपन जैसे मान लें कि भाई अपन बुल ट्रेंड में मना नहीं कर रहे कि मतलब ये नहीं कह रहे कि क्रैश आ ही गया या दुनिया भर में रिसेशन आने, यूएस में रिसेशन आने वाला है, वो भी खबरें चल रही हैं तो वो यूएस मार्केट को परेशान कर रही हैं, तो दिक्कत सब जगह चल रही है। बट अभी कहने का ये नहीं है कि भाई क्रैश आएगा, अपन बुल रन में हैं। तो अगर दस परसेंट का भी एक करेक्शन आ जाएगा तो एक तो बात है कि इतने में ही लोगों का पोर्टफोलियो हिल गया, तो सोचो दस पंद्रह परसेंट अगर मार्केट करेक्ट कर देगा तो क्या स्थिति होगी। अब ऐसे में कुछ आपको इसका हेज या इसका एंटी भी आपको पोर्टफोलियो में होना चाहिए, डिफेंसिव स्टॉक्स, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। हिंदुस्तान यूनिलीवर पर एक बहुत तगड़ा एनालिसिस करेंगे, उस पर सेटअप भी बन रहा है। तो गाइज वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और आज मैं तुम्हें चैट जीपीटी का एक ऐसा इस्तेमाल करना सिखाऊंगा ना, मतलब तुम भी बोलोगे कि भैया आज तो क्या ही चीज़ सिखा दी। बस इसीलिए गाइज अपन वीडियो स्टार्ट करने वाले हैं। उसके पहले गाइज वीडियो लाइक कर दो, कमेंट करो आप भी अपना एक सेक्टर या एक ऐसा स्टॉक जो आपको लगता है कि अगर मार्केट बेरिश होता है और कंटिन्यू दस या पंद्रह परसेंट में nifty गिरता है या ग्लोबल मार्केट यहाँ से, तो कौन सा एक स्ट्रॉन्ग स्टॉक है जिसके फंडामेंटल्स भी अच्छे हैं और वो वहाँ पे अच्छा परफॉर्म कर सकता है। मैं सबको तो रिप्लाई करना कभी-कभी पॉसिबल नहीं हो पाता है, बट ऐसा करूँगा कि कुछ जो आप लोग स्टॉक्स कमेंट करोगे उनमें से कुछ टॉप थ्री या टॉप फाइव स्टॉक्स पिक करके आऊँगा और उनका मैं आपको टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस या नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ संडे को या सेट, नहीं संडे सैटरडे तो अपनी वो वीडियो आती है, मैं कोशिश करूँगा कि थर्सडे के दिन वो वीडियो आपको वहाँ पे एनालिसिस करके दूँ। तो चलो गाइज आप लोग के लिए भी एक टास्क है, अच्छे अच्छे स्टॉक ढूंढो भाई, और जिसके अच्छा स्टॉक होगा उसका नाम लेके बोलूँगा कि भाई तुमने बहुत शानदार स्टॉक ढूंढा। तो चलो भाई अपन शुरू करते हैं। वीडियो लाइक कर दो, जो लोग नए हो भाई फॉलो कर लो, सब्सक्राइब कर लो। क्यों सब्सक्राइब कर लो, भले अभी नहीं बटन दबाओगे बट थोड़ी देर बाद में जब मैं कुछ चीज़ बताऊंगा तब आप खुद बोलोगे कि भाई फॉलो तो कर लेना चाहिए था, पहले कर लेना चाहिए था, अभी फ़ायदे में होते। अब चलो बताऊंगा वीडियो में, बस थोड़ा सा रुक जाओ। तो गाइस nifty ने सपोर्ट तोड़ दिया है और अगर ये ऐसा डाउन ट्रेंड बना के अब नीचे आने लगता है इन केस, तो ऐसा नहीं, ऐसा कहने का मतलब नहीं है कि अब ऐसा होगा। कैसा कि जैसा इलेक्शन वाले दिन हुआ कि मार्केट एक ही कैंडल में पूरा खेल कर दिया, ये स्लो एंड स्टेडी अगर डाउन ट्रेंड पकड़ता है तो हो सकता है एक डेढ़ महीने का हमें डाउन ट्रेंड देखना पड़े। पहले मैं मार्केट हो सकता है ये 200 मूविंग एवरेज को टेस्ट करे, जो कि बहुत ही सिंपल बात है, कोई बड़ी बात नहीं है मार्केट के लिए 200 मूविंग एवरेज पे रिट्रेस करना। और यहाँ से यहाँ आप देखोगे तो लगभग 10 या 11% का एक बहुत ही सिंपल करेक्शन माना जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर ये होता है तो भैया क्या करेंगे, पोर्टफोलियो वैसे ही हालत ख़राब में है, हम क्या करें। आपको चाहिए डिफेंसिव स्टॉक्स जो Bear Market में या डाउन ट्रेंड में तो अच्छा करते हैं बट रिजिलियंट होते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि मिड कैप जैसे कि धड़ल्ले से गिरने लगे और फिर उठने लगे, थोड़े टिके रहते हैं। सेलिंग होती है तो लिमिटेड होती है, बट ये आपको आपका पोर्टफोलियो को मैनेज या मेंटेन करके रखते हैं। कई बार एंटी मूव भी दे देते हैं कि भाई मार्केट गिर रहा है बट FMCG stocks ऊपर जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि दुनिया में कुछ भी हो जाए, ये एक सेक्टर ऐसा है कि भाई ये ज़िंदगी में चलता ही रहेगा, चाहे क्रैश आ जाए, चाहे भुखमारी आ जाए, चाहे कुछ भी आ जाए, कितनी भी दिक्कतें आई हैं, बट इन स्टॉक्स ने हमेशा अच्छा किया, क्योंकि भाई ये बेसिक नीड है। आपको खाना तो लगेगा ही, आपको चीज़ें लगेंगी, बेसिक बेसिक सारे सामान आपको डेली नीड के लगेंगे ही। अब बोलोगे भैया साबुन के बिना जी सकते हैं क्या? नहीं जी सकते। लोशन के बिना जी सकते हैं क्या? नहीं जी सकते। आपको अपने अपने छोटे छोटे प्रोडक्ट्स होते हैं, अ, मतलब डीओ से लेके दुनिया भर की खाने पीने की चीज़ें हैं, बिस्किट्स हो गए, ये सब भाई ये लगातार चलती रहती है, इनका कोई अंत नहीं है। तो ये जनरली बुरी सिचुएशन में भी अच्छा ही परफॉर्म करते हैं। तो अब ऐसा ही एक स्टॉक है हिंदुस्तान यूनिलीवर। अब इस स्टॉक को कोई इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत नहीं है मेरे को कि भाई ये क्या है, क्या करता है, दुनिया जानती है इसके क्या-क्या प्रोडक्ट्स हैं और कैसा कैसा है, वो तो आप लोग सब जानते हो। बट इसमें ऐसा खास क्या है जो भैया आपको ये डिस्कस कर रहा हूँ। तो पहले तो गाइज अगर आप ध्यान से देखो तो आज से मैंने ये अपने यूट्यूब चैनल है, अब यहाँ पे आज से छः महीने पहले, सॉरी छः कह रहा हूँ, दो महीने पहले, दो महीने पहले यहाँ पे आप देखो अपने ही चैनल पे मैंने यहाँ पे बताया था Hindustan Unilever is it correct time to buy FMCG stocks. दो महीने पहले वीडियो डाली थी, समथिंग छः सात हज़ार लोगों ने वीडियो देखी। उस टाइम ये सेटअप यहाँ बन रहा था 2370 के आसपास, चौबीस सौ का राउंड लेवल अपन मान लो। यहाँ इसका पूरा डिटेल आप अगर आप थोड़ा इसको आगे पीछे करोगे तो पूरा फंडामेंटल टेक्निकल सारी चीज़ें इसकी एक एक बारीकी से समझाई थी, और तब लोगों ने उतना ज़्यादा हो सकता है ध्यान नहीं दिया हो कि हाँ ठीक है भाई। बट आज अगर आप देखोगे तो ये कहाँ खड़ा है, ये अपने बिल्कुल ऑल टाइम हाई पे खड़ा है। अब ऑल टाइम हाई भी कैसा वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। ये देखो अगर आप यहाँ आओगे और अब बस आप चीज़ें समझना ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ अपन करें तो बस कल उससे पैसा ही कमा लें, कुछ अच्छा सीख लिया तो उससे आज नहीं तो कल पैसा कमा लोगे, वो अपना एम होना चाहिए। अपना एम कभी ये नहीं रहा कि आज कुछ बता रहे हैं तो कल उससे पैसा कमा लो, उससे लर्निंग ले लो कि गाइज आगे चल के आप खुद ही उससे चीज़ें सीख जाओ। तो देखो वो जो आप सेटअप की बात कर रहे हो ना, वो देखो वो यहाँ बना था, ये देखो इस लेवल पे। तब मैंने बताया भी था, चीज़ें समझाई थी कि ये भाई तोड़ेगा तो अच्छा जाएगा और तगड़ा मूव आएगा, क्योंकि ये अंडर परफॉर्मेंस में काफ़ी ज़्यादा रहा है। अब यहाँ से उसने ब्रेकआउट दिया तो अभी अपने ऑल टाइम हाई पे खड़ा हुआ है। ऑल टाइम हाई पे भी कहाँ, अगर आपको मैं प्राइस एक्शन और चार्ट दिखाऊं तो ये देखो ये इसका 2021 का हाई है। मतलब अगर मैं यहाँ से इसको आगे एक्सटेंड कर लूँ तो इसने रिसेंटली अभी इसको टेस्ट किया है और इसका मैं थोड़ा सा प्राइस एक्शन भी बना ही देता हूँ कि अगर मैं ऐसा एक रेजिस्टेंस जोन ड्रॉ करने की कोशिश करूँ तो आप देखोगे कि 2021 में इसने ये हाई हिट किया था 2021 के सितंबर समथिंग कुछ में नीचे आया, फिर ऊपर गया, मल्टीपल टाइम यहाँ ट्रेड करा भी, फिर नीचे आया, फिर ऊपर आया और अब यहाँ पे ये वेट कर रहा है। तो हम इसका एक जो व्यू देखना चाह रहे हैं वो ये भी है कि क्या ये एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट दे सकता है, क्या ये 2-3 साल का बड़ा ब्रेकआउट दे दे, क्योंकि 2021 के बाद इसने ब्रेकआउट नहीं दिया है। तो एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट स्टॉक आपके हाथ में लग रहा है, वो भी एक बहुत अच्छी बात है। ऊपर से अगर आप देखोगे तो यहाँ ये रिसेंटली पिछले 2-3 वीक से हॉल्ट भी कर रहा है या पॉज लिया है, मतलब स्टॉक रुका हुआ है अपने रेजिस्टेंस पे, इमीडिएट सेल नहीं आ रहा है। तो एक इंपॉर्टेंट लेवल पे स्टॉक है और सिनेरियोज भी मार्केट के ऐसे बन रहे हैं कि मार्केट में उथल पुथल मची है, और तो अगर ये ब्रेकआउट देना चालू कर देगा ना तो एक तगड़ा मूव इसमें तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं। साथ ही साथ ये एंटी मार्केट आपके साथ चलेगा कि मार्केट अगर ज़्यादा गिरता भी है तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा डिफेंसिव स्टॉक होने के लिए आपको ये बचा लेगा। अब बोले भाई आपने ज्ञान दे दिया, आपकी बात क्यों माने। अब देखो जिसने ये वीडियो देखी मान ली होती तो अब वाज प्रॉफिट में होता बहुत अच्छे। अगर अपन बॉटम से यहाँ से समझें तो ऑलमोस्ट 16-17% हम इस स्टॉक में 2 महीने में आप हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। FMCG का स्टॉक है, डिविडेंड भी देता है भाई, साल में 2 डिविडेंड देता है अच्छे खासे। और क्या चाहिए भाई, आप क्या जान ले लोगे सबकी। <laughs> तो यही है। अब आप बोलोगे कि भैया अब देखो यही है, फॉलो कर लो, अब तो कर लो गाइस, अब तो समझ रहे हो ना कि अच्छी चीज़ें डलती, ऐसे ही सिंपलिसिटी के साथ और चीज़ें डलती रहेंगी। बट आप बोलोगे कि अब भैया पुरानी चीज़ें बता के कोई मज़ा नहीं आएगा, कुछ ऐसा नया बता दो जो हमें कल को काम में आ जाए, या थोड़ा हम कुछ स्विंग विंग भी पकड़ा दो कुछ अच्छी। अगर आप इतना ही कह रहे हो कि इतना डिफेंसिव रहता है क्या कहते हैं, तो डेली टाइम फ्रेम में भी कुछ बढ़िया चीज़ें हो रही हैं, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हमने समझ लिया कि भाई यहाँ पे अभी बढ़िया मल्टी ईयर हाई पे खड़ा हुआ है, ब्रेकआउट हो सकता है, बिल्कुल मार्केट के अगेंस्ट सारी सिचुएशन जा रही है, बेयरिश मोमेंटम आ सकता है और मार्केट में, और ऐसे टाइम पे FMCG या डिफेंसिव स्टॉक थोड़ा पोर्टफोलियो को होल्ड करके रखते हैं, अच्छा करते हैं। अब साथ ही साथ आप डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो यहाँ से तो ये काफ़ी अच्छे अप ट्रेंड में है प्रॉपर, और अगर आप बिल्कुल रिसेंट 10-15 दिन का price action देखोगे तो यहाँ पे एक फ्लैग टाइप का पैटर्न भी बनता हुआ दिख रहा है। मतलब भाई ये कैसे हो रहा है कि सारी चीज़ें एक ही तरफ आके पॉइंट कर रही हैं कि भाई मार्केट गिर रहा है, जिस समय डिफेंसिव या FMCG अच्छा करता है तब भी अच्छा कर रहा है स्टॉक। यहाँ पे ऑल टाइम हाई आपने 52 वीक्स हाई कह लो या आप मल्टी ईयर हाई कह लो, यहाँ पे स्टॉक वेट कर रहा है, फ्लैग पैटर्न बना रहा है, जो कि एक बुलिश बात है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पे एक Swing Trading का भी सेटअप बन रहा है कि यहाँ पे भैया पोलन फ्लैग टाइप का सेटअप है, अगर ये वीकली भी ब्रेकआउट दे देगा तो हमें काफ़ी अच्छा एक मोमेंटम यहाँ पे इसका देखने मिल सकता है। अब ये तो हो गया कि अपन ने अपना दिमाग लगा लिया। अब अब चलते हैं चैट जी के चैट जीपीटी के पास, जो इसके धागे खोल देगा। हाँ, धागे खुलने वाले हैं आज, आप तुम ध्यान से देख लेना। और ये एनालिसिस आप अलग-अलग तरीके से आप खुद भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि कुछ स्पेसिफिक इसके लिए लगेगा। आपको चैट जीपीटी पे जाना है। अब क्या है कि मैं पूरा एक एक चीज़ लिखूंगा, फिर ये रिप्लाई करेगा, 7-8 मिनट एक्स्ट्रा लग जाएंगे। तो इसलिए मैंने ये सारी चीज़ें ऑलरेडी करके रखी हैं 10-15 मिनट पहले वीडियो के, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। और आप यहाँ से ये प्रॉम्प्ट देख लो, इसको लिख लेना, आप भी ट्राई कर लेना। तो पहले मैंने चैट जीपीटी से क्या पूछा कि tell me which Indian sector does best even when market crashes. तो पहले इसने बोला हेल्थ केयर, फिर दूसरा बोला FMCG, तीसरा बोला यूटिलिटीज़, टेलीकम्युनिकेशन, आईटी। ये इसने सारी ऐसी चीज़ें बताई कि भाई दुनिया में कुछ भी हो जाए बट ये सब चीज़ें तो चलेंगी, हॉस्पिटल्स चलते ही रहेंगे, हेल्थ केयर सेक्टर हमेशा एवरग्रीन चलता ही रहेगा, यूटिलिटीज़ में वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, ये सब सारी चीज़ें। और देखो और महान है, वो खुद नाम भी बता रहा है कि companies like Hindustan Unilever, ITC, Nestle India tends to be more stable. देखो वो खुद बोल रहा है, जो अपन बात अभी डिस्कस कर रहे थे ना कि मार्केट में गड़बड़ी होती है तो क्या होता है, तो ये खुद बोल रहा है कि ये स्टॉक्स ज़्यादा स्टेबल रहते हैं, और जो कि आपको दिख भी रहा है कि मार्केट गिर रहा है बट ये स्टॉक फिर भी अपने हाई पे बने हुए हैं यहाँ पे। और आप देखो तो ये आप चीज़ पढ़ लेना पॉज करके। फिर मैंने इसी से पूछा what what are your views on Hindustan Unilever, तो यहाँ पे इसने बता दिया लार्जेस्ट नोन FMCG का कंपनी है, इसकी स्ट्रेंथ इसने बता दी, तो ये आप पढ़ लेना। भाई मैं तो पढ़ चुका हूँ बट आप लोग वीडियो पॉज करके पढ़ लेना, क्योंकि इन्फॉर्मेशन ही सब कुछ होता है एक हिसाब से, जिस पे जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन वो उतना ज़्यादा किसी चीज़ में एक्सपर्टीज़ अपनी निकाल सकता है। तो ये पढ़ लेना, इसने कुछ अच्छी चीज़ें बताई यहाँ पे। इसके बाद चैलेंजेस भी बता दी कि भाई कंपनी के साथ क्या क्या चैलेंजेस हैं, अपॉर्चुनिटी भी बता दी, मतलब भाई सब तो कर रहा है वो। और इसने ओवरव्यू भी दे दिया। एच यू एल एक रोबस्ट और वेल मैनेज्ड कंपनी है, स्ट्रॉन्ग मार्केट पोजीशन है, सारी चीज़ें सब अच्छी हैं, बढ़िया बढ़िया सब। फिर आता है खेल। अब यहाँ से वीडियो गाइस ध्यान से देख लेना, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ मैं करने वाला हूँ। आपको क्या करना है, जैसे कि आप बोलो कि भैया जैसे कि चैट जीपीटी इतना सब कर देता है, तो क्या ये मुझे चार्ट का एनालिसिस भी करके दे देगा? भाई बिल्कुल करके दे देगा। तुमको क्या करना है, जैसे डेली टाइम फ्रेम पे आना है यहाँ ट्रेडिंग व्यू पे, और यहाँ क्या करना है, स्टॉक सर्च करना, अपना जो भी आपको लगाना है वो लगाना है यहाँ। और यहाँ क्या करना कि ये जो ऊपर ये पब्लिश के बगल में एक बटन में ये कैमरे का बटन आ रहा है, ये कैमरे के बटन पे आप क्लिक करोगे तो डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आएगा। डाउनलोड इमेज आप करोगे तो ये ऐसी इमेज डाउनलोड हो जाएगी, ऐसी की ऐसी पूरी ऐसी खुल जाती है, जो कि जो जैसा कि आपने ड्रॉ कर रखा होगा ये पूरा का पूरा ऐसी इमेज डाउनलोड कर देता है। अब क्या करना आपको कि आप चैट जीपीटी पे जाना है, यहाँ ये एक आइकन दिखेगा आपको, इस पर क्लिक करोगे तो अप्लाई का अपलोड फाइल का ऑप्शन आएगा। अपलोड फाइल का ऑप्शन आएगा तो आप ये चार्ट अपलोड कर देना इसको अपने डाउनलोड फोल्डर सेलेक्ट करके, और फिर ये क्वेरी आप ध्यान से सुन लेना क्योंकि यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखो analyse this chart and give me your views. तो इसने जब एनालाइज करना स्टार्ट किया तो पहले इसने बता दिया कि ये क्या क्या है। देखो daily candlesticks pattern with two important moving exponential moving average, no moving average और ट्वेंटी मूविंग एवरेज। फिर इसने ट्रेंड का एनालिसिस किया। मैंने कुछ नहीं बोला कि ये सब मुझे करके दो, मैंने सिर्फ इतना बोला भाई चार्ट एनालिसिस कर दो इसका, उसने खुद कर दिया। Current price action and moving average नौ एंड दो सौ दोनों के ऊपर है, इंडिकेट से बुलिश ट्रेंड। यहाँ पे बुलिश बुलिश सेंटिमेंट जज कर रहा है क्योंकि दोनों का यहाँ पे क्रॉसओवर भी पहले हुआ था और यहाँ पे दोनों दोनों के ऊपर सस्टेन भी कर रहा है। प्राइस मूवमेंट भी अगर आप देखोगे तो देखो price has been on up trending since July, indicate strong bullish momentum. और देखो where there was a consolidation phase in July followed by the resumption of up trend, मतलब जुलाई में इसने कहीं कंसोलिडेशन करा था जो अपन ने देखा था, फिर वहाँ से मतलब थोड़े बाद में फिर वहाँ से अब एक अप ट्रेंड कंटिन्यू हो रहा है। अब इसने और भी बड़ा खेल कर दिया, क्या कर दिया, उसने सपोर्ट भी बता दिया कि भैया नाइन मूविंग एवरेज जो आपने रिसेंटली लगा रखा था चार्ट पे, वहाँ पे इस लेवल पे सपोर्ट भी है और अगला मेजर सपोर्ट आएगा 200 मूविंग, जो कि हम जानते हैं 200 मूविंग एवरेज एक बहुत ही किंग और एक इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज होता है, तो वहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। रेजिस्टेंस लेवल भी उसने चार्ट देख के बता दिया, मैंने इससे नहीं बोला कि रेजिस्टेंस ढूंढो या मैंने इसको बताया। रिसेंट हाई अराउंड बाईस सौ सत्तर could act as a short term resistance. और अगर देखो उसने खुद बोला if stocks break above this level the next resistance could be अट्ठाईस सौ चालीस या उनतीस सौ का, considering psychological and historical resistance zone. भाई तो मतलब वो खुद तुम्हें लेवल्स तक बता रहा है चार्ट देख के, तो फिर फिर और क्या ही चाहिए, फिर मेरी क्या ज़रूरत है इधर। बट सीखने आए हो सीखो, कोई बात नहीं, अपन समझेंगे, मेरे को मत भगाओ यार, मेरा काम चलने दो। यहाँ पे इसने वॉल्यूम का एनालिसिस भी कर दिया, देखो उसने बोला कि वॉल्यूम में स्पाइक आया है, हो सकता है यहाँ पे possibility of indication of institutional buying, भाई उसने खुद ही जज कर लिया। कैंडल स्टिक पैटर्न भी उसने खुद ही जज कर लिया कि भाई उसने बताया कि ज़्यादा ग्रीन कैंडल्स बन रही हैं जो कि हाई हाई मतलब हायर हाई और हायर लो बना रही हैं, जो कि एक कंफर्मेशन ऑफ अप ट्रेंड को बनाती हैं। देखो देखो the latest candle is bullish, उसने खुद ही बता दिया। ई एम ए का एनालिसिस वो ऑलरेडी बता ही चुका है। कंक्लूजन में भी उसने खुद बता दिया कि देखो भाई ऐसा ऐसा है, स्टॉक बढ़िया है और यहाँ पे इसके सपोर्ट जोन है, की लेवल से ये रेजिस्टेंस जोन हो सकते हैं। Overall indicates the chart pattern suggest a positive outlook in short term to medium term. तो भाई उसने इतना बढ़िया एनालिसिस करके दे दिया कि भाई क्या ही बोलो। अब बताओ ये चीज़ तुम्हें कोई सिखा रहा है क्या? सब अपना अपना ज्ञान बांटने लगे हैं, बट तुम्हें यूट्यूब पे कोई ढंग से सिंप्लिसिटी के साथ कोई इतना सिखा दे तो बताना मेरे को। तो गाइस इसी बात पे वीडियो लाइक कर दो, नए लोग सब्सक्राइब कर लो भाई, अब तो कर लो, अब तो लर्निंग भी मिल गई, हिस्टोरिक चीज़ें भी दिखा दी मैंने, अब करके भी दिखा दिया, अब आपको मेहनत करनी है बस, ऐसा और कंटेंट सिंपल तरीके से चाहिए तो बस भाई फॉलो कर लो stockexploder को, सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन दबा लो कि अगली वीडियो जैसे ही डले आप पे वो वीडियो तुरंत पहुंच जाए, आप सबसे पहले उसको फटाक से देख सको। अब और भी तगड़ा खेल, मतलब यहाँ से अगर तुम्हारा मन नहीं भरा तो मैं और तगड़ा खेल कर देता हूँ। देखो on the basis of given above data give me a good swing trading option with entry and stop loss. मैंने उससे पूछ लिया कि भाई तुमने जो एनालिसिस किया उसके हिसाब से मेरे को एक बढ़िया स्विंग ट्रेड बना दो। तो भाई अब तो उसने गजब ही कर दिया। स्विंग ट्रेडिंग सेटअप पे उसने बताया कि एंट्री प्राइस आप अपना सत्ताईस सौ पचास या सत्ताईस सौ साठ के आसपास रख सकते हो, है ना। देखो the entry is just above the recent high सत्ताईस सौ सत्तर एंटिसिपेटिंग ए ब्रेकआउट। अपन वेरीफाई भी करेंगे चार्ट पे कि भाई कितना सही है कितना गलत है। स्टॉप लॉस उसने बता दिया छब्बीस सौ अस्सी के आसपास रख लेना, चलो ठीक है। ट्रेड अब यहाँ समझो, उसने ट्रेंड बताया, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है, मोमेंटम भी सब अच्छा है, सपोर्ट यहाँ पे है, वॉल्यूम भी स्पाइक है, पोटेंशियल टारगेट भी उसने बताया कि देखो target range based on historic resistance, psychological resistance उनतीस सौ का लेवल। उसने ट्रेड की समरी भी आपको बना के दी कि एंट्री ये है, स्टॉप लॉस ये है, टारगेट ये है। रिस्क रिवॉर्ड भी उसी ने बता दिया कि भाई यहाँ एंट्री लोगे, ऐसा रिस्क रखोगे, ऐसा रिवॉर्ड रखोगे तो ये आपका रिस्क रिवॉर्ड बनेगा। और उसने ये भी बताया कि भाई one point five generally considered to be a favourable swing trading setup. वो उसने एक और एक्स्ट्रा चीज़ भी दी है, मॉनिटर करना अपनी ट्रेड को actively with proper stop loss, है ना। मतलब ये नहीं है कि उसने बस बता दिया और जैसे बाकी Telegram पे नहीं होता एंट्री या स्टॉप लॉस दे दिया और आपको जो करना है, नहीं भाई इसने बताया भी है। इंश्योर करो कि आप ट्रेड को थोड़ा मॉनिटर भी करते रहो कि अचानक से कुछ अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन होती है तो आप उसको कट लो। तो भाई इस खतरनाक तरीके से but still very simplistic way से आप देखो चैट जीपीटी से अपना चार्ट एनालिसिस भी करवा सकते हो। अब बात आते हैं कि भैया उसने तो कर दिया, थोड़ा अपन अपना भी दिमाग लगा लें, तो बिल्कुल लगा लेते हैं। यहाँ देखो, यहाँ पे अगर आप डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो पोलन फ्लैग बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है। वीकली भी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो वीकली भी देखो एक अच्छी स्ट्रॉन्ग कैंडल बन रही है दो वीक के रिजेक्शन या मतलब हॉल्ट के बाद, जो भी जो कि एक अच्छी बात है कि मार्केट ने रेजिस्टेंस तो लिया, बट ऐसा नहीं कि यहाँ हिट करके मार्केट के साथ साथ ही गिरने लगा। मार्केट गिर रहा है बट स्ट्रॉन्ग स्टॉक अभी भी स्ट्रेंथ दिखा रहा है। मतलब अगर मार्केट में ज़रा सी रिकवरी आएगी तो फिर तो इसको और बूस्ट मिलेगा और बाइंग डिमांड इसमें मिल सकती है, वरना ये तो डिफेंसिव स्टॉक है, ऑल टाइम हाई अपने मल्टी ईयर हाई के आसपास है। तो यहाँ पे आप डेली टाइम फ्रेम पे एक स्विंग भी पकड़ सकते हो। आपको अगर ऐसा लगता है कि ये स्टॉक अच्छा है और ये आने वाले समय में एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट कर सकता है तो आप इसको अपने पोर्टफोलियो में भी ऐड कर सकते हो, क्योंकि भाई nifty का स्टॉक है, FMCG का इतनी बड़ी कंपनी है, कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए इसको कि भाई इसको यहाँ अपन एक्यूमुलेट करें या ना करें। इसको तो ये तो ऐसे है कि यहाँ डिप मिल रही थी या यहाँ एनालिसिस अपना अच्छा सेटअप था तो यहाँ ले लेना चाहिए था, मैंने तो खैर ले लिया, मेरे पोर्टफोलियो में है। बट अब यहाँ भी सेटअप बन रहा है तो मैं देखूंगा कि अगर यहाँ पे एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट देखने मिलेगा मुझे तो मैं यहाँ पे अपनी थोड़ी पोजीशंस और भी बढ़ा सकता हूँ depending on the situation. But यहाँ पे मेरे को Swing Trading का सेटअप भी अच्छा लग रहा है, चैट जीपीटी ने भी मुझे सारी चीज़ें बताई जो कि मुझे सारी फेवरेबल लग रही हैं, मेरी साइकोलॉजी और मेरी चीज़ों से मैच हो रही हैं। तो अगर इसमें एक अच्छा ब्रेकआउट आता है तो एक तो आपकी बात है कि आप इस पर एक अच्छा स्विंग ट्रेड पकड़ सकते हो Bear Market में भी, और साथ ही साथ अगर किसी को लगता है कि इसको हम पोर्टफोलियो में ऐड कर लें तो पोर्टफोलियो के लिए भी एक नंबर स्टॉक है, डिविडेंड भी देते हैं। तो गाइस ये था आज का अपना एक स्पेशल एनालिसिस जिसमें मैंने आपको चैट जीपीटी का एक अलग ही रूप दिखाया है जो कि आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। आप किसी का भी चार्ट, ऐसा नहीं कि मैंने यूनिलीवर का करके दिखा दिया तो बस यही होगा, आप किसी का भी चार्ट यहाँ से ऐसे उस पर एनालिसिस करो, उसको डेली टाइम फ्रेम पे ऐसा जूम करो, या आपको वीकली पे देना है तो उसको मतलब उसको क्लियर समझ में आ जाए कि आप क्या उसको देना चाह रहे हो और क्या पूछना है। तो आपको प्रॉपर ऐसा दिखना चाहिए। यहाँ से ऐसा डाउनलोड करना और डाउनलोड इमेज करोगे तो इमेज डाउनलोड हो जाएगी और उसको चैट जीपीटी पे अपलोड कर देना, बोल देना मेरे को इसका एनालिसिस कर दो और फिर मेरे पे इसको एक स्विंग ट्रेड बना दो। तो अगर कुछ भी हो रहा होगा, उसको लग रहा होगा सही, तो वो आपको डेफिनेटली सारी चीज़ें बहुत अच्छे से करके बता देगा। तो गाइज I hope आपको ये वीडियो थोड़ी सी हटके और इंटरेस्टिंग लगी हो। अपन यहाँ दो चीज़ चीज़ें सीखें कि भाई Bear Market में FMCG स्टॉक हिस्ट्री के हिसाब से अभी तक काफ़ी अच्छा करते आए हैं जब मार्केट स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में रहता है। तो अगर यहाँ से nifty से कोई स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड आता है तो हो सकता है ये स्टॉक भी अच्छा करें। और दूसरी बात, हमने चैट जीपीटी का अलग तरीके का इस्तेमाल करना सीखा कि भाई उसको चार्ट दे दिया और उससे बोल दिया कि भाई तू ही कर दे सब, तो उसने एक बहुत अच्छा अपन को बताया। अब ऐसा नहीं है कि उसने कुछ बता दिया तो बिल्कुल आप उसको आंख बंद करके ट्रस्ट कर लो, नहीं, आप अपना भी एनालिसिस करो, आप भी चार्ट खोलना, आप भी देखना कि भाई यहाँ पोलन फ्लैग बन रहा है तो यहाँ यहाँ कैसा पोलन फ्लैग बन रहा है, क्या इस स्विंग के ऊपर के ब्रेकआउट एक एंट्री बनती है, हाँ इसके ऊपर एक एंट्री बन सकती है। एसएल आप यहाँ रखना चाहोगे कि आप यहाँ रखना चाहोगे, अभी इंडिविजुअल प्रेफरेंस हो गई।
कोई हो सकता है कि बिना ही एसएल के ट्रेड चलने दे, हाँ भाई चलने दो तो चलने दो, ये आपका प्रेफरेंस है, बट तरीके सबके अपने अपने होते हैं, बस अप्रोच कैसे करना है वो मैंने आपको सिखा दिया। तो गाइस आई होप आपको ये एनालिसिस अच्छा लगा हो। ऐसी और भी वीडियो आती रहेंगी गाइस, लाइक कर लो, कमेंट कर दो और शेयर कर दो उन लोगों के साथ जिनको आपको लगता है कि भाई ये एनालिसिस इंपॉर्टेंट था और इस तरीके से और भी चीज़ें लोगों को सीखनी चाहिए। तो गाइस मिलेंगे अपन जल्दी ही कल या परसों एक और Swingtrading की वीडियो में। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू।